कि नवश्कार मित्रों शिर्रादे मैं सुल्ट्र पार्टी आपका जोतिश्वित योग बास सास्त्री आपके पशंद नीदा चैनल जोतिश पर चानल मित्रों इसकूल फिर से खुलने वाला है बच्चे इसकूल एड़्मिशन लेने वाले हैं गार्जियन एक अची खासी फीस जबां करते हैं मेहनत की कमाई बच्चों के उपर लगाते हैं और बच्चे अगर पढ़ने में अपना मन नहीं लगा पाते हैं या उनका पढ़ाई में मन नहीं लगता है वो मेहनत करते हैं लेकिन अंक नहीं आता है तो कहिं कहीं गार्जियर बहुत दुखी होते हैं और बच्चे भी दुखी होते हैं कि हम अपने मावाब के अनरूरूर फल नहीं पा रहें इसी दरा के तमाम समस्याएं हमारे पास आती रहते हैं जोतिस से सम्मझदित फुंदली दिखाने के सम्मझदित एक उब चार है जिसका प्रियोग हम आई दिन बच्चों पे करते हैं इसका अच्छा परीडाम आता है वो हम आपके साथ साथ करना चाहते हैं इस वीडियो के माध्याम से इसमें दो महत्रोंची है एक तो सबसे वाईली जी कि जो बच्चे के पढ़ने का अस्थान है वहाँ पर आपको क्रिया करनी है दूसरी बच्चा कहां पर पढ़ता है यह दो महत्रकूर्ची है सबसे पहले ज्यादा समय न लेते हुए कि जहां पर बच्चा पढ़ता है वहां पर आपको क्या करना है जहां पर बच्चा पढ़ता है, सबसे पहली चीज करिए, पूरव दिशा में उसका मुख रखिए, कुशिस करके मुख उसका पूरव दिशा में रखिए, और पूरव दिशा रखने के बाद, बाए हाथ पर, हमेशा इसी पात्र में जल भर कर रखिए, पात्र के संबंद में अगर आपके घर में चांदी का पात्र होगा, तो सबसे अच्छा है, लेकिन अगर चांदी का पात्र नहीं है, तो आप इस टील के पात्र में कोई भी चांदी की धातू, छोटी अबड़ी डाल दीए, उसके बाद उसमें थोड़ी सी हल्दी डाल दीए जब बच्चा पढ़ता रहे उस समय वहाँ पर पानी भरा रहे उसमें हल्दी और चादी की धातू उपस्चित रहे यह प्रत्रिया आप प्रत्रिदिन बालक के पढ़ने के अस्थान पर करते हैं ध्यान लेना है बालक पूरम नुख करके पढ़ रहा हो बाएं हात पर उसकी टेबल पर इस किसी भी पात्र में जल हो सुद्ध जल हो सापसुत्रा जल हो जिसको प्रत्र दिन आपको परिवर्टित करना है चादी के दहातों को निकाल लेना है या चादी का आप पात्र ही यूज करें तो अवर अच्छा होगा और उसमें फल्वी डालना है इस जल को वहाँ पर रखें और प्रत्रिदिन उस जल को किसी भी पेड़या पवधे में आप डाल दीजे पढ़ते समय इसको करिए चालिस से एक- तालिस दिन में आपको इसका अच्छा परिडाम मिलना सुरू बजाएगा अनुभा में 10-12 दिन में ही बच्चो नें परिवर्तन आना सुरू बजाता है बुद्धी के कारक दिहस्पत मजबूत होते हैं और मन के कारक चंद्रमा उनमें मजबूती आती है जिससे बालक जो पढ़ाई करता है उसके प्रत उसका मन ही लगता है और चीज़ें उसे समझ में आती हैं और याद होती है और जब बालक कोई चीज़ें समझ में आएंगी और याद होंगी तो जाहिर सी बात है उसे के परिक्षा परिडाम भी अच्छे आएंगे आने वाले परिक्षा में जो भी जातक अपने बच्चों के लिए या उप्चार करना चाहते हैं करें बस ध्यान में इस उप्चार की सुल्वा ब्रहस्पतिवार के ही दिन करें प्रहस्पतिवार के स्वामी ब्रहस्पति है जो घ्यान के देवता है इस दिन करने से इसका फल और अच्छा आता है ये बात हुई आपके उप्चार की प्रक्रिया की अब हम बास्तु के संबन्द में थोड़ी सी और बात करते हैं आप अपने बालक को कोशिस करके घर के पूरव और उप्तर की हिस्से में ही बैठाएं इस इस्से के स्वामी महस्पति है भगवान भुलेनात का अस्थान माला जाता है जिनके सर पे चन्रवा का व्यास होता है यहां पर ज्यान और एकाटरता दोनों का समागन करता है इसलिए कोशिस करें अपने मकान के पूरव उत्तर कोने पर ही बालक को बैठने की ब्योस्था कराएं तमाम तरह के आपके मन में प्रश्ण होगे अस्थान अभाव में वो आप फोन के माध्यम से अपने प्रश्णों को पूछ सकते हैं या कमेंट बाक्स में अपने प्रश्णों को छोड़ सकते हैं मैं आप फिर से बार पूरी प्रक्रिया शननले बाए हाथ पर जहां बालक कूरव भूप करके पढ़ आया किसी भी पात्र में जिसमें यहां ऑर चांदी पात्र हो उसमें शुद्ध जल और हल्ब होने यह हुचार की प्रक्रिया है बैठने केल Rock. बैचने के कि हश्थाने के करते हैं इस अस्थान पर अध्यां की तक्रिया अतियावस्यक है यह बास्त और उप्चार का एक मिला जुदा प्रियोग हमने कई लोगों पे किया एक अच्छा परिडाम है आज हम दर्सुकों के लिए इस प्रियोग का साजा करते हैं और जोट इस पंचान के माध्यम से आप को पहुंचाते हैं इस उप्चार को करिए और करने के बाद इससे संबंधिक जो भी अनभूति आपको हो आप हमारे चैनल पर अपने कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं या दिये हुए नंबर पर फोन कर सकते हैं धन्यवाद श्रीड़ात हो उमीद करती हूं आपको वीडि चैनल जोतिश पंचांग को सब्स्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको लेटस वीडियो की नोटिफेकेशन लगातार मिलती रहें